Hello friends, welcome back to the channel. Friends, इस वीडियो में हम Curtains को वॉश करने वाले हैं। Curtains जो है बहुत ही गंदे हो चुके हैं, आप देख सकते हैं, क्लियरली दिखाई दे रहा है इन पे बहुत ही ज़्यादा डस्ट जम चुकी है इन Curtains पे और जाली भी लग चुकी है। तो चलिए हम इनको वॉश करेंगे एक साथ और ये सात से आठ Curtains है। ये सारे कर्टन हम एक साथ वॉश करने वाले हैं। इनमें से दो Curtains जो है उनकी हाइट थोड़ी ज़्यादा है, almost seven to eight feet है, बाकी सारे फाइव फीट के हैं। देखिए डस्ट बहुत ही ज़्यादा है इन Curtains पे। तो चलिए हम इनको वॉश करते हैं। वॉश करने के लिए पहले मैं इसको रिबन से बांध लूँगा। आप किसी भी चीज़ से इसको बांध सकते हैं, डोरी से। और ये दो दो पर्दे मैंने एक साथ बांधे हैं ताकि दो से तीन पर्दे एक साथ बांधे हैं ताकि जब ये वॉश हो तो जो इसका मटेरियल है वो टैंक से ना टच हो। अब हम इनको Washing Machine में डाल देंगे। देखिए मैंने इनको बांध के ही Washing Machine में डाल रहा हूँ मैं इन सबको। और थोड़ा सा खुले खुले करके पर्दे पूरे खोल के हम Washing Machine में इसको डाल देंगे। और इसमें मैंने डिटर्जेंट डाल दिया है। सो लिक्विड डिटर्जेंट है ये। इसमें मैंने तीन ढक्कन डाला था सात आठ पर्दे धोने के लिए। तो फ्रेंड्स इसके बाद हम मशीन ऑन करेंगे और इसको हम स्टार्ट करते हैं और इसको छोड़ देंगे। डेढ़ से दो घंटे लगेंगे इसको पूरे कम्प्लीटली वॉश होने में। और मैं इसको हॉट वॉश में धोने वाला हूँ और पी फाइव मोड पे हॉट वॉश में धोने वाला हूँ। सो फ्रेंड्स अब हम इसको छोड़ देंगे पूरे डेढ़ से दो घंटे जब तक ये टाइम बताएगा। और इसमें बोल रहा है ऐड टू कप डिटर्जेंट, लेकिन मैं पहले से ही थ्री कप डाल दिया है और इसको हॉट वॉश पे मैंने कर दिया है, तो काफ़ी बेटर से ये वॉश हो जाएगा। तो फ्रेंड्स वॉश होने के बाद मैंने इसको फेंसिंग पे डाल दिया है और ये सूखेगा लगभग, अब रात हो चुकी है, अब ये लगभग कल सुबह तक सूख जाएंगे सारे पर्दे और काफ़ी क्लीन हो चुके हैं पर्दे। फिर उसके बाद हम इसको आयरन भी करेंगे। फ्रेंड्स सुबह होने के बाद ये सूख चुके हैं अच्छे तरीके से सारे Curtains और हम इनको आयरन कर रहे हैं। सो फ्रेंड्स पहले से हमने आयरन इसको बहुत बारी करवा चुके हैं, इसलिए इसकी क्रीज अभी तक सही है, तो हमें ज़्यादा डिफ़िकल्टी नहीं हुई इसको आयरन करने में। आयरन करने के बाद इसको हम वहीं पे लगा देंगे। देखिए बहुत ही क्लीन हो चुका है Curtains और सारी जो भी डस्ट थी वो सब हट गई है और पर्दे काफ़ी साफ लग रहे हैं पहले से।
तो फ्रेंड्स, आप भी ऐसे ही पर्दे साफ़ कर सकते हैं। जब भी आपका फेस्टिवल आ रहा हो उससे पहले हम curtains घर के ऐसे ही साफ़ कर सकते हैं। सो आपके कुछ पैसे सेव हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स, ऐसे ही मैंने सारे सात आठ curtains को आयरन किया है। देख सकते हैं आप भी अपने घर में ऐसे ही कर सकते हैं और ये ईज़िली साफ़ हो जाते हैं सारे curtains. ये देखिए, हमने इनको फोल्ड करके भी, ताकि क्रीज मेंटेन रहे, तो ये भी कर सकते हैं आप। क्रीज मेंटेन करके फो करने के लिए फोल्ड करके उसके ऊपर आप क्रीज को मेंटेन कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आप भी अपने घर में ऐसे ही washing machine में या फिर हाथ से भी कपड़े ये curtains धो सकते हैं और ऐसे ही सूखने के बाद इसको आयरन, प्रॉपर आयरन करके अपने पैसों को सेव कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। ये देखिए, लगने के बाद curtains बिल्कुल चमक रहे हैं और ये पहले से बहुत ज़्यादा साफ लग रहे हैं।